सर या दाढ़ी के सफ़ेद बाल उखाड़ना मकरूह है, मना है, याद रखिए। हमारे पास होता है ना सफ़ेद बाल आ गए, अरे मेरा बुढ़ापा नज़र आ रहा, निकालो। या शौहर जैसी देखता अरे मेरे सफ़ेद बाल, बीवी आ जाओ, क्या हो गया, निकालो। और बीवी खटखट चुनते बैठी, क्या सफ़ेद बाल निकालो, अरे इतने सफ़ेद, फिर वो गिन गिन मतलब एक दो तीन चार, अच्छा फिर किसी ने देख लिया तो बोलता अरे सफ़ेद बाल नहीं निकालना, एक तोड़े तो दो आते, अरे मैंने तो दस तोड़े मतलब तीस आ जाएंगे अगली बार, ठीक है, एक तोड़े तो दो नहीं आते, वो जितने आना अल्लाह उतने ही देता, वो एक अलग मसला है। लेकिन बालों को आप क्यों तोड़े, सफ़ेद बालों को तोड़ना मकरूह है, मना है, चाहे सर के हो चाहे दाढ़ी के हो। और अबू दाऊद की रिवायत है और हदीस के अल्फाज इस तरह से है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़ेद बाल मत उखाड़ा करो। हर वो मुसलमान जिसकी हालत इस्लाम में बाल सफ़ेद होते हैं, सफ़ेद बाल को मत उखाड़ा करो, चाहे दाढ़ी की हो चाहे सर के। हर वो मुसलमान जिसकी हालत इस्लाम में सर जो है बाल सफ़ेद होते हैं, वो क़यामत के रोज़ इसके लिए नूर होंगे। हर वो मुसलमान जिसके बाल सफ़ेद होते हैं, वो बाल रोज़ क़यामत उसके लिए नूर होंगे। और जो है इसी के साथ और भी अल्फाज इस तरह से, अल्लाह ताला हर सफ़ेद बाल के बदले, मतलब एक रिवायत में इजाफ़ी अल्फाज है, हर सफ़ेद बाल के बदले में इसके नामे अमाल में एक हसनात, एक नेकी जो है लिखेंगे और एक गुनाह माफ़ फरमा दिया जाएगा। तो सफ़ेद बाल को उखाड़ना या निकालना दुरुस्त नहीं है। मतलब जब आप सिल्वर की तरफ जाते हैं और कुछ लोग सिल्वर को फिर जब वो मेहंदी लगा के गोल्डन की तरफ जाते हैं, ठीक है, तो बालों को उखाड़ना मना है, इसलिए कि सफ़ेद बाल के वजह से वो सफ़ेद बाल नूर होंगे। दूसरी रिवायत के अंदर जो इजाफी अल्फाज है कि वो एक सफ़ेद बाल से एक नेकी लिखी जाएंगी और एक गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अब ये तो सफ़ेद बाल होने उखाड़ने से मना है, अब हम लोग कहाँ उखाड़ते नहीं, नहीं हम तो उखाड़ते नहीं, हाँ, और पूरे बालों को काला कर देते हैं, सफ़ेद का चांस ही नहीं है, ठीक है, मतलब मरने की हालत है लेकिन मौत के बिस्तर पे भी जवानी मर के गए हो। उम्र के एतबार से सौ साल के थे लेकिन देखने के एतबार से जवानी चले गए दुनिया से। वो बालों को काला कर देने, सफ़ेद रहने देना चाहिए, छोड़ दीजिए उसको, ठीक है। ये सफ़ेद जो बाल होते हैं इसके फ़ायदे हैं, एक तो नूर होंगे, हर एक सफ़ेद बाल एक नेकी देंगे और एक गुनाह को माफ़ करवाएंगे, कितनी बड़ी बात है, है ना। तो लिहाजा सफ़ेद बालों को ना उखाड़ना है। हाँ, आपको रंगना है तो रंगिए, किस रंग से, लेकिन मेहंदी हिना से, काले रंग से नहीं रंग सकते आप, ठीक है। तो लिहाजा सफ़ेद बालों को उखाड़ना नहीं चाहिए, तोड़ना नहीं चाहिए, निकालना चाहिए। सर के बाल का कानों की लौ से ज़्यादा बढ़ाना नहुसत याद।